Hi, hello, good evening friends. Welcome in competitive study. Today we study about the NCERT notes of EVS class fifth. दोस्तों, जैसा कि पिछली दो वीडियोस में आप देख चुके हैं, थर्ड क्लास और फोर्थ क्लास के जो ईवीएस से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, यूटेट और CTET, CTET में मोस्टली पूछे जाते हैं। अब आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसी से आगे पार्ट थ्री। ये पोर्शन होगा क्लास फिफ्थ एनसीईआरटी का। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको पिछले दो सेशंस से काफ़ी हेल्प मिली होगी। अगर आपने अभी तक वो दो सेशन नहीं देखे हैं तो जल्द से जल्द उस सेशन को ज़रूर देखें और आज का सेशन फर्स्ट से लास्ट तक अवश्य देखें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के सेशन में आने वाले हैं जो यूटेट और CTET में मोस्टली पूछे जाते हैं। बिना टाइम बर्बाद करते हुए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। जो पहला चैप्टर है दोस्तों हमने पढ़ना है, जानवर में भी देखने, सुनने और महसूस करने की शक्ति होती है। ठीक है, बात करें चींटियों की। Ants leave some such substance on the ground while walking which ants find their way back after sniffing. चींटियाँ करती हैं दोस्तों, चलते समय ज़मीन पर कुछ ऐसा पदार्थ छोड़ती हैं जिसे सूंघकर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है। बात करें मॉस्किटो की, the mosquito smells our body, specially the soles of the feet, and find us. The mosquito also find use through our body heat. मच्छर हमारे शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवे की गंध को सूंघकर हमें ढूंढ लेता है। मच्छर हमारे शरीर की गर्मी से भी हमें ढूंढ लेता है। बात करें डॉग्स की दोस्तों, dogs also have their own place on the streets. One dog learns from the smell of stool, urine of another dog that dog came out in his area. सड़कों पर कुत्तों की भी अपनी जगह बटी होती है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से उसे जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर से कोई दूसरा कुत्ता आया है। ठीक है, एक होता है दोस्तों silkworm. The silkworm recognise its female from several kilometres away from its smell. रेशम का कीड़ा अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है।
दोस्तों, ज़्यादातर पक्षियों की आँखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। ऐसे कौन-कौन से पक्षी होते हैं, आइए डिस्कस करते हैं। पहला पॉइंट है इसमें, पहला पक्षी, birds can monitor two different things at the same time. पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों में नज़र रख सकते हैं। When they see it exactly in front then both of them has their eyes on the same thing. जब वे बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर होती हैं। The pupil of the eyes of most birds can not move, they move around by moving their necks और looking at thing around them. ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, वह अपनी गर्दन हिलाकर या घुमाकर ही आसपास की चीज़ों को देखते हैं। Birds realize the distance of the things when both eyes are focused on the same thing. पक्षी जब दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित करते हैं तो उन्हें चीज, चीज़ की दूरी का एहसास होता है। When birds focus their two eyes on different things, their viewing area increases. जब पक्षी अपनी दोनों आंखें अलग-अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनका देखने का दायरा भी बढ़ जाता है। बात करें दोस्तों, eagle and vulture can see four times more than us. तो चील और बाज, ठीक है, चील और बाज या गिद्ध जो होते हैं हमसे चार गुना देख सकते हैं। It is generally believed that animals that are awake during the day are able to see some color and animal awake at night are able to see everything white and black. आमतौर पर माना जाता है कि दिन में जागने वाले जानवर कुछ रंग देख पाते हैं और रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को सफ़ेद और काली ही देख पाते हैं। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, जैसे कि आपको कोई रात में जागने वाला जानवर का नाम दिया होगा वहाँ पे, तो आपसे बोला होगा कि क्या ये कलर, कौन सा कलर देख पाएगा, तो वहाँ पे आपका आंसर क्या होगा, ब्लैक एंड वाइट, सफ़ेद और काला ही देख पाता है, कोई कलर नहीं देख पाता है। अगला है दोस्तों, snake does not have external ears, it only listen to the vibration of the ground. जो सांप होता है, स्नेक होता है, उसके बाहरी कान नहीं होते हैं, वो ज़मीन पर जो कंपन होती है उसको ही सुनता है। दोस्तों जो लंगूर होता है, sitting on a tall tree in the forest makes a special sound by seeing a trouble such as a lion or a leopard which send a message to his companions. Birds also make special. जंगल में ऊंचे पेड़ पर बैठा लंगूर पास आती किसी मुसीबत जैसे शेर या चीता को देखकर एक खास प्रकार की आवाज़ निकालता है, जिसके उसके, उसके साथियों को इसका संदेश पहुंच जाता है। इसी तरह कुछ पक्षी भी ये सेम आवाज़ निकालते हैं। Some birds make different sound for different threats. कुछ पक्षी अलग खतरों के लिए अलग तरह की आवाज़ें निकालते हैं। Fishes convey information to each other with lightning waves to warn of dangers. मछलियाँ खतरों की चेतावनी के लिए एक दूसरे को बिजली की तरंगों से जानकारी पहुंचाती हैं।
दोस्तों, some animals start doing strange activities shortly before the storm or earthquake. People living in the forest understand that something untoward is going to happen. कुछ जानवर तूफान या भूकंप आने से कुछ समय पहले ही अजीब हरकतें करने लगते हैं। जंगलों में रहने वाले लोग समझ जाते हैं कि कुछ अनहोनी होने वाली है। बात करें सन 2004 की, shortly before the tsunami in the month of December 2004, I understood the strange behavior of animals and the alarming voices given by them as a special tribal tribe of Andaman and they vacated the area. Thus they survived the tsunami. सन 2004 में दिसंबर के माह में सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की खास आदिवासी जनजाति समझ गई और उन्होंने वह इलाका टाइम टू टाइम खाली कर लिया। इस प्रकार वहाँ के लोग सुनामी से बच गए थे। दोस्तों, dolphin dolphin also make different sound and talk to each other. Dolphin भी एक अलग अलग तरह की आवाज़ें निकाल सकती है, एक दूसरे से बात करती है। Scientist believe that many animals have their own language. वैज्ञानिकों का मानना है कि कई जानवरों की भी अपनी पूरी भाषा है अलग अलग, ठीक है। Many animals go into deep sleep such as lizard in a particular season. बहुत से जानवर किसी खास मौसम में लंबी गहरी नींद में चले जाते हैं, जैसे छिपकली। स्लॉथ, दोस्तों स्लॉथ क्या होता है? Sloth resembles bears but they are not bears. Sloth भालू जैसे दिखते हैं पर ये भालू नहीं होते हैं। Sloth sleeps happily by hanging upside down from trees for about 17 hours a day. Sloth दिन में करीब 17 घंटे पेड़ों से उल्टे लटककर मस्ती में सोते हैं। Sloth come down from the tree once a week to defecate. Sloth सप्ताह में एक बार शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं। Sloth fill their stomach by eating the leaves of the tree on which they live in their life of 40 years. They suffer only to roam on eight trees. Sloth जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाकर अपना पेट जीवन भरते हैं। 40 वर्ष के अपने जीवन में वह केवल 8 पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ पर पूछा जा सकता है क्वेश्चन, सीटेट या यूटेट दोनों में ही यहाँ पर से क्वेश्चन बन सकता है, तो इसको आप प्रिपेयर कर लें अच्छे से। बात करते हैं टाइगर्स, बाघ की। Tiger can see 6 time better than us in the dark. बाघ अंधेरे में से हमसे 6 गुना बेहतर देख सकते हैं। The tiger's mustache evaporates the air vibrations, allowing him to know the exact position of the prey and helps the tiger to find a way out into the darkness.
बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भाप लेती हैं, जिससे उसे शिकार की सही स्थिति का पता चल जाता है और अंधेरे में रास्ता ढूँढने में बाघ को मदद मिलती है। The tiger keeps changing its voice according to the occasion. The sound of the tiger's roar can be heard even from three kilometre away. बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। बाघ की गर्जना भी आवाज़ तीस, तीन किलोमीटर दूर से भी सुनी जा सकती है बाघ की गर्जना। नेक्स्ट है दोस्तों, the tiger can detect the difference in the sound caused by the movement of leaves due to wind and the movement of bushes due to hunting. बाघ हवा की वजह से पत्तों के हिलने और शिकार की वजह से झाड़ियों के हिलने की हुई आवाज़ में अंतर को पहचान सकता है। Both the ear of a tiger can move very much in different directions to listen to the outside sound well. बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ों को अच्छे से सुनने के लिए अलग-अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम सकते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आप सभी जानते हैं, अगर आप उत्तराखंड के निवासी हैं, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है? उत्तराखंड में है। Dance bird sanctuary is in Bharatpur district of Rajasthan. जो घना पक्षी विहार है, डेंस बर्ड सेंचुरी है, वो कहाँ पे है? राजस्थान के भरतपुर जिले में है। Snakes charmers are also called Kalbelia. सपेरों को कालबेलिया भी कहा जाता है। Nag Gumfam is used in Saurashtra, Gujarat and South India for such designs, rangoli, embroidery and decorating walls. नाग गुफन जैसे डिजाइन रंगोली, कढ़ाई और दीवारों को सजाने के लिए सौराष्ट्र, गुजरात और दक्षिण भारत में प्रयोग किए जाते हैं। कालबेलिया, कालबेलिया नाच हैज स्नेक लाइक पोस्चर्स। कालबेलिया नाच में सांप जैसी मुद्राएँ होती हैं। तुम्बा, खंजरी, बीन आदि सूखी लौकी से बनाए जाते हैं। Thumba, khanjari, bean etcetera are made from dry gourd. Four among the snakes found in our country, only four types of snake are poisonous and their names are Nag, Karait, Duboiya, Bhapai. हमारे देश में पाए जाने वाले सांपों में केवल चार तरह के सांप ही जहरीले होते हैं। उनके नाम है नाग, करैत, दुबोइया, भपाई। दोस्तों ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, इसमें से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जब पूछा जाएगा वहाँ पे इन चारों में से किसी एक का नाम नहीं दिया होगा, तो उसमें पूछा होगा कि इनमें से कौन सा यहाँ पे नहीं पाया जाता है, ठीक है, कौन सा पॉइजन वाला स्नेक यहाँ पर नहीं पाया जाता है, तो आप इसे प्रिपेयर कर लें। When snakes bite someone, two of their hollow poison stays to into the body of another person or animal. A snake bitten person is given a drug called serum, which is made from snake venom itself.
सांप जब किसी को काटते हैं तो उनके दो खोखले जहर वाले दांत से दूसरे व्यक्ति या जानवर के शरीर में वह चले जाता है। सांप के द्वारा काटे हुए व्यक्ति को सीरम नाम की दवा दी जाती है, जो सांप के जहर से ही बनाई जाती है। Most rice is produce in Kalahandi district of Odisha. Orissa के कालाहांडी जिले में सबसे अधिक चावल पैदा किया जाता है। आत्रेयपुरम, आत्रेयपुरम एक डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों, कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है। Mango papad has been recognized and called by different names in different provinces of India. Amavat in Hindi, Amasoto in Bengali, Ameta in Assam, Mamidi Tandra in Telugu, Ambavadi in Marathi. Bharat के विभिन्न प्रांतों में आम पापड़ को अलग अलग नाम से पहचाना जाता है और पुकारा जाता है। हिंदी में अमावट, बंगाली में आम सोटो, असम में आमटा, तेलुगु में मामड़ी या चंद्रा, मराठी में अम्बावड़ी। ठीक है, ये सभी नाम किसके हैं? मैंगो पापड़ के हैं। ठीक है, अब अगला जो है दोस्तों स्वाद और पाचन के बारे में, डाइजेशन के बारे में और टेस्ट के बारे में जो अगले पॉइंट हैं। Our stomach temperature in 30 degree centigrade, हमारे पेट का तापमान कितना होता है? 30 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। The juice found in our stomach is अम्ली। जो हमारे पेट में क्या पाया जाता है? रस पाया जाता है, वो क्या होता है? एसिडिक होता है, अम्लीय होता है। ठीक है, maximum rice production in India is highest in Kalahandi district of Odisha. अभी हमने बात भी की थी, भारत में सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन करने वाला जो स्टेट है उड़ीसा है। उड़ीसा में कौन सी डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों? कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन किया जाता है। In spite of so much rice production in Odisha, many people there are poor. Orissa में इतने अधिक चावल उत्पादन के बावजूद भी वहाँ के लोग बहुत गरीब हैं। Muslim use to filter clothes, Muslim कपड़े को छानने में यूज़ करते हैं। Pickle is well dried before placing in a glass jar or bottle so that no moisture remains in it or else the pickle will be spoiled. कांच के जार या बोतल में अचार रखने से पहले अच्छी तरह से सुखाया जाता है ताकि उसमें कोई नमी ना रह जाए, वरना अचार खराब हो सकता है। Pitcher plant is also called Nepenthes. Pitcher plant को क्या कहते हैं दोस्तों? नेपेंथीज भी कहते हैं। Pitcher plant attract insect except for a particular type of odour and then prey on them. Pitcher plant एक विशेष प्रकार की गंध को छोड़कर कीड़ों को आकर्षित करता है और फिर उनका शिकार करता है। Velcro, Velcro, a rough part in Velcro sandals which are pasted after wearing was invented in 1948 by George de Mestral. He got this idea from thorn seed. Velcro sandal में खुरदुरा सा हिस्सा जो होता है उसको वेलक्रो कहते हैं, जिसको पहनने के बाद चिपकाया जाता है। इसका आविष्कार जॉर्ज दे मेस्ट्रल ने 1948 में किया था। यह विचार कांटों वाले बीज से लिया गया था।
Plant can not roam once they live in the same place but their seeds travel long. पौधे घूम नहीं सकते, एक बार वह एक ही जगह पर रहते हैं परंतु उनके बीज लंबी यात्रा करते हैं। The seeds of plant also travel by sticking them in clothes and flowering in water. पौधों के बीज कपड़ों में चिपक कर और पानी में बहकर भी यात्रा करते हैं। Soybean pods get ripened and soybean seeds come out from them. Soybean की फली पकने पर फूट जाती है और उससे सोयाबीन के बीज निकल आते हैं। Green chillies, tomatoes and potatoes came from South America. हरी मिर्च, टमाटर और आलू दक्षिण अमेरिका से यहाँ पे इंडिया में आया था। Leaf cabbage and peas come from Europe. पत्ता गोभी और मटर यूरोप से आई थी। Coffee beans and okra came from Africa. Coffee beans और भिंडी अफ्रीका से आए। Gadisar lake in Jaisalmer Rajasthan. Gadisar झील कहाँ पे है? राजस्थान में है। ये पूरा ही जो अभी हमने तीन चार क्वेश्चन डिस्कस किए दोस्तों, ये सारे ही इंपॉर्टेंट हैं, इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है। There used to be a school here on the ghat. यहाँ उस घाट पर एक स्कूल हुआ करता था। जैसलमेर की बात यहाँ पर हो रही है। There were nine lakes in Jaisalmer which used to go heavy when it rained from a big lake. Jaisalmer में नौ झीलें थी जो एक बड़ी झील से पानी बरसने पर भर जाती थी। Jaisalmer receive very little rainfall once or twice a year and sometimes it does not rain even once a year. Jaisalmer में बहुत कम बारिश होती है, साल में एक या दो बार और कभी-कभी तो साल में एक भी बार बारिश नहीं होती है। In Jaisalmer when the lakes were filled with water people celebrated and worship them like the new births in worship in Uttarakhand. Jaisalmer में जब झीलें पानी से भर जाती थी तो लोग उत्सव मनाते थे और उनकी पूजा करते थे, जैसे उत्तराखंड में नई दुल्हन की पूजा की जाती है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुएँ और झीलों को सूखने के कारण जो हैं वो क्या है? Water is being drained from the motor when it reducing ground water. पानी को मोटर से निकाला जा रहा है जिससे ज़मीन का पानी कम हो रहा है। आपने देखा होगा जगह जगह ट्यूबवेल्स वगैरह वगैरह लगते हैं, हैंडपम्प लगते हैं, हर जगह क्या होता है ज़मीन से पानी निकाला जाता है, जिसका जो मेन रीजन है पानी सूखने का। Now lakes are also getting reduce where earlier rain water use to collect. अब झीलें भी कम हो रही हैं जहाँ पहले वर्षा का पानी इकट्ठा हो जाता था, ठीक है। The soil is being covered with cement around the trees and in the parks due to which the water of varsha does not reach the ground. पेड़ों के चारों तरफ और पार्कों में मिट्टी को सीमेंट से ढक दिया जा रहा है जिससे वर्षा का पानी जमा नहीं हो पा रहा है। No rain out at all in and around Jodhpur in 1986। 1986 में जोधपुर और उसके आसपास बारिश नहीं हुई। That then people came to notice that there is an old well और बॉल। फिर लोगों ने ध्यान आया कि वहाँ एक पुराना कुआँ या बावली है। People collected money and about 200 trucks were dumped and people got water there. लोगों ने पैसे इकट्ठा किया और लगभग दो हज़ार, सॉरी, दो सौ ट्रक कूड़ा वहाँ से निकाला और वहाँ पे पानी मिल गया।
Thirsty Jodhpur got water from Baoli. After few years there were good rain and people forget the bowl again. प्यासे जोधपुर को बावली से पानी मिला। कुछ साल बाद वहाँ अच्छी वर्षा हुई और बावली के लोग फिर उसे भूल गए, ठीक है। Al Biruni came to India from Uzbekistan thousand of year ago. Al Biruni हजारों साल पहले उज्बेकिस्तान से भारत आया था। Al Biruni came to India and understood everything carefully and knew that the people here know the art of making ponds and they make big stones and iron platform and the banks of the lakes. Al Biruni ने भारत में आकर सभी चीज़ों को ध्यान से समझा और जाना कि यहाँ के लोग तालाब बनाने की कला जानते हैं और बड़े-बड़े पत्थर और लोहे के चबूतरे झीलों के किनारे पर बनते हैं। Al-Biruni wrote the whole thing in detail. All these things were written on stamp found in 1973, which was found 1000 year after Al-Biruni birth. Al-Biruni ने सारी बात को विस्तृत रूप से लिखी। 1973 में मिली स्टैम्प उसने एक लिया जिसमें सारी बातें लिखी थी, जो अलबरूनी के जन्म के 1000 साल बाद मिला था। Dead Sea water in the most saline. मृत सागर का पानी क्या होता है? सबसे ज़्यादा खारा होता है। Dead Sea in 418 metre below sea level, the lowest point in the world is called sea. It is also called the lowest salt water lake. मृत सागर समुद्र तल से 418 मीटर, मीटर नीचे दुनिया का सबसे निचला बिंदु कहा जाने वाला सागर है। इसे खारी पानी का सबसे निचली झील भी कहा जाता है। Up to, up to 300 gram of salt can be found in 1 litre of Amrit Sagar water. Amrit Sagar के 1 लीटर पानी में 300 ग्राम तक का नमक मिल सकता है। Due to the high density of deep sea water, people do not drown in it and they float on its surface. मृत सागर के पानी का घनत्व ज़्यादा होने के कारण लोग उसमें डूबते नहीं हैं और उसकी सतह पर तैरते रहते हैं। The Dandi March was organized in 1930 because the Indian were not allowed to make salt from the sea. 1930 में दांडी मार्च का आयोजन किया गया था, इसीलिए क्योंकि भारतीयों को समुद्र से नमक बनाने की इजाज़त नहीं थी। Dandi Yatra lasted from Ahmedabad to the seas of Gujarat. Dandi यात्रा अहमदाबाद से गुजरात के समुद्र के किनारों तक चली। Fever of malaria comes with shivering and chills. Malaria में बुखार, कंपकंपी और ठंड के साथ वो आता है। The malaria drug is made from the bark of the cinchona tree. Malaria की दवा सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पूछा गया था मलेरिया की दवा किससे बनाई जाती है? सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है, the tree of cinchona. We get iron from iron from good gooseberry and maize green leafy vegetables. लोहा या आयरन हमें गुड़, आंवला और बहुत सी हरे पत्ते वाली सब्जियों से मिलता है। Many disease are cause by flies. बहुत सारी जो डिसीज होते हैं मक्खियों से होती हैं। Algae is kind of aquatic plant which occurs in the rainy season. Algae या शैवाल एक तरह का जलीय पौधा है जो केवल बरसात के मौसम में होता है। Ronald Ross was the first to the point out the malaria in transmitted by mosquito. Ronald Ross ने सबसे पहले बताया था कि मलेरिया मच्छरों द्वारा फैलता है। Malaria is caused by one called parasites parasites इस परजीवी कॉल्ड प्लाज्मोडियम। मलेरिया एक कोशिका वाले पैरासाइट्स परजीवी से होता है, जिसे प्लाज्मोडियम कहते हैं। मलेरिया के परजीवी का वाहक मादा एनोफिलीज मच्छर है, जिसके पंख गहरे और धब्बेदार होते हैं। The female Anopheles mosquito is the carrier of the malaria parasite whose wings are dark and speckled. ये भी पूछा गया है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको जो ईवीएस से रिलेटेड तीनों ही वीडियो हैं काफ़ी पसंद आई होंगी। इससे आपके आने वाले एग्ज़ाम, जो UTET का एग्ज़ाम आने वाला है 24 मार्च को, उसमें बहुत हेल्प मिलेगी। दोस्तों अगर आप CTET की तैयारी कर रहे हैं और आगे भी तैयारी करना चाहते हैं तो क्या है, आने वाले टाइम पे इसमें बहुत सारी वीडियो CTET और UTET एग्ज़ाम को लेके आएंगी। फ़िलहाल अभी जो वीडियोस हैं, अभी तीन वीडियोस ईवीएस की part one, part two, part three यहाँ पर दी गई हैं। ENVIRONMENT SCIENCE PAPER 1 में आने वाला चैप्टर, ये जो एक पार्ट है, इसलिए दोस्तों आपको इन तीनों ही वीडियो से बहुत हेल्प मिलने वाली है। वहाँ पे आप इन तीनों वीडियो के ही अच्छे से देखें और आपको एटलीस्ट 30 में से 20 क्वेश्चन तो यहाँ से मिल ही जाएंगे। ठीक है दोस्तों, बाकी इसमें ईवीएस पैथोलॉजी का पोर्शन आता है जिसे हम आगे पढ़ेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये सेशन पसंद आए होंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइए, जिसको, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का बेनिफिट इस वीडियो से हो सके। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में कुछ नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए आपके एग्जाम के लिए आपको all the best, good bye.